देखिए, mukesh sahani जी उस वक्त से कुछ ज्यादा ही भाजपा से नाराज हैं जब भाजपा ने उनके चार विधायकों को अपने पाले में कर लिया था।
मतलब आपको लगता है कि भाई Lalu Yadav से जिस जो रिश्ता खराब हुआ था, अब स्वीकार Lalu Yadav भी कर लेंगे, mukesh sahani के लिए स्पेस अच्छा मिलेगा mahagathbandhan में, इंडिया गठबंधन में।
आगे देखने की बात है, कर सकते हैं। तब इनकी कोशिश है कि तो अब तो अपना ठिकाना mahagathbandhan ही रहेगा। भाजपा के कई नेताओं ने कहा था कि भाई mukesh sahani से रिश्ता तोड़ लिया जाए क्योंकि ये तो हमारी जमीन खोदने में लगे हुए हैं, mahagathbandhan को मदद करवा दें और अगले साल जब विधानसभा चुनाव होगा तो फिर उसमें जो है हम उसकी कीमत वसूल लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे पहले कि अगर हम लोकसभा चुनाव में mahagathbandhan की मदद करते हैं तो बदले में कम से कम किसी एक हाउस में जाने का मौका हमको राजद दिलवा दे।
हम्म।
निषाद आरक्षण की बात करने वाले vip सुप्रीमो mukesh sahani किसके साथ हैं? mukesh sahani और भारतीय जनता पार्टी के बीच की दूरियां काफी ज्यादा बढ़ गई है। कयास लगाए जा रहे थे कि भाजपा के साथ ही mukesh sahani लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उनके बयानबाजी इस ओर इशारा कर रहे हैं कि वो भाजपा और एनडीए से कोसों दूर हैं। तो सवाल है कि क्या Lalu Yadav से उनकी बातचीत हो गई है? क्या mukesh sahani एनडीए नहीं बल्कि इंडिया गठबंधन में वापसी कर रहे हैं? इन तमाम सवालों के साथ जब हमने bihar के राजनीति के वरिष्ठ पत्रकार जयकृष्ण जी से बातचीत की तो उन्होंने साफ-साफ शब्दों में कहा कि mukesh sahani जैसा चाहते थे वैसा भाजपा के साथ नहीं हो पा रहा है, इसलिए उनकी बातचीत जो है वो Lalu Yadav के साथ लगभग हो गई है, इस बात को मान लेनी चाहिए। वरिष्ठ पत्रकार जयकृष्ण जी ने क्या कहा है, पूरे बातचीत को सुनिए।
bihar की राजनीति में जो एक तरफ एनडीए है, दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन है, लेकिन कुछ ऐसे चेहरे हैं, कुछ ऐसे नेता हैं जिनको लेकर बड़ा सवाल है। चिराग को लेकर भी लोग कंफ्यूजन में हैं। mukesh sahani के तेवर भी इन दिनों बदले बदले से लग रहे हैं। क्या लगता है mukesh sahani एनडीए गठबंधन से काफी दूर जा रहे हैं, या फिर उनकी बातचीत इंडिया गठबंधन RJD सुप्रीमो Lalu Yadav या बाकी कांग्रेस नेताओं से उनकी बातचीत हो गई, उनके बयानों को किस तरीके से आप देख रहे हैं?
देखिए, mukesh sahani जी उस वक्त से कुछ ज्यादा ही भाजपा से नाराज हैं जब भाजपा ने उनके चार विधायकों को अपने पाले में कर लिया था।
हम्म।
तो भाजपा की दलील थी कि भाई ये सभी तो हमारे ही थे, जबकि mukesh sahani का कहना था कि ये गठबंधन धर्म का खुल्लम खुला उल्लंघन है और भाजपा ने हमारे साथ अन्याय किया।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात ये हो गई कि विधान परिषद की उनकी सदस्यता कम समय की ही सीट दी गई थी, वो खत्म हो गई तो दोबारा उनको नहीं भेजा गया।
हम्म।
तो इन दो चीजों से जो है वो भाजपा से बिल्कुल नाराज हो गए और ये नाराजगी इस कदर बढ़ गई कि आपको याद होगा कि 2020 के विधानसभा चुनाव के समय में वो पहले mahagathbandhan में थे, लेकिन सीट शेयरिंग के समय में उनकी जिस तरीके से उपेक्षा हुई तो उससे नाराज होकर वो mahagathbandhan से निकले थे और एनडीए यानी भाजपा के साथ वो आ गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर आज जो है जो स्थिति उनकी एनडीए में हो गई तो उसके बाद उनको लगता है कि चलिए पिछली करवाहट भूल करके वापस महागठबंधन में ही चला जाए।
हम्म।
और भाजपा के साथ रिश्ते बिगड़ने के और भी कई कारण है। बिहार में तो जो भी हुआ, अगर भाजपा सूत्रों की बात माने तो उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के समय में mukesh sahani जो है बहुत बड़ा अभियान चलाए थे अपने संगठन की ओर से, और कोशिश ये थी कि भाजपा को इसका नुकसान पहुंचाया जाए।
हम्म। हम्म।
और उसी समय से भाजपा के कई नेताओं ने कहा था कि भाई mukesh sahani से रिश्ता तोड़ लिया जाए, क्योंकि ये तो हमारी जमीन खोदने में लगे हुए हैं।
हम्म।
हालांकि उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ और mukesh sahani बहुत नुकसान भाजपा को नहीं कर पाए, मामूली कहीं हुआ हो तो हुआ हो, और भाजपा सत्ता में आ गई, लेकिन mukesh sahani को कुछ नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
तो उस वक्त से ही जो है ये चलने लगा कि अब मुश्किल है bjp के साथ रिश्ता बनाना, चूंकि खटास बढ़ती ही चली जा रही है।
हम्म।
लेकिन राजनीति में तो अवसर का खेल होता है, चाहे संबंध पहले अच्छा हो या बुरा हो।
हम्म।
तो इधर इन्होंने देखा कि जब अलग-अलग गुट के हिसाब से चीजें चल रही थी, तो उपेंद्र कुशवाहा जी का मामला था, जीतन राम मांझी जी का मामला था, चिराग पासवान का मामला था और सहनी जी की भी, भी बात थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो धीरे-धीरे देख रहे थे कि भाई चिराग पासवान की भी वापसी हो गई, जीतन राम मांझी जी भी आराम से अपने आप को जो है समायोजित कर लिए, कुशवाहा जी का भी बात बन गया, लेकिन बच गए सहनी जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब चुनाव बिल्कुल नजदीक आ गया और bjp की ओर से कोई क्या कहते हैं उम्मीद भरा संकेत जब इनको नहीं मिला, तब इनकी कोशिश है कि तो अब तो अपना ठिकाना महागठबंधन ही रहेगा और उसमें जो भी मान लीजिए लोकसभा चुनाव में सीट मिले ना मिले, इससे उनको बहुत अंतर नहीं पड़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उनका जो वो स्वजातीय वोट बैंक है उस पर जो उनकी पकड़ हो, तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट जो भी हो, तो उस हिसाब से ये चाहते हैं कि भाई तत्काल हम महागठबंधन को मदद करवा दें और अगले साल जब विधानसभा चुनाव होगा तो फिर उसमें जो है हम उसकी कीमत वसूल लेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
इससे पहले कि अगर हम लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की मदद करते हैं तो बदले में कम से कम किसी एक हाउस में जाने का मौका हमको राजद दिलवा दे।
हम्म। हम्म।
वो मतलब विधान परिषद ही मोटे तौर पर समझिए, चूंकि राज्यसभा वगैरह तो हमको नहीं लगता है कि इनको मिल पाएगा।
हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं। उधर आपको याद होगा तो वो कुढ़नी में जो बाई इलेक्शन हुआ था वहां पर भी इन्होंने अपनी ताकत लगाई, लेकिन वहां bjp जीत गई। तो इस वजह से भी लगा कि नहीं अब जो है इनके स्वजातीय वोट बैंक पर भी इनकी बहुत जबरदस्त पकड़ नहीं है, क्योंकि इनके स्वजातीय वोट बैंक जो है उसमें से भी बहुत वोट चला गया bjp की ओर।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस वजह से bjp इनमें बहुत दिलचस्पी लेने नहीं लगी।
हम्म।
और उसके बाद ये देखे कि शायद यही वजह है कि bjp हमको कमतर आंक रही है, तो इससे अच्छा है कि हम महागठबंधन जाकर के अपने आप को एडजस्ट कर लें।
हम्म।
तो कुल मिला जुला करके अभी स्थिति यही बन रही है।
मतलब आपको लगता है कि भाई लालू प्रसाद यादव से जिस जो रिश्ता खराब हुआ था, अब स्वीकार lalu yadav भी कर लेंगे, mukesh sahani के लिए स्पेस अच्छा मिलेगा महागठबंधन में, इंडिया गठबंधन में हम्म।
कर सकते हैं। इसलिए कि देखिए रिश्ते की करवाहट की बात करेंगे तो राजनीति, बिहार की राजनीति के संदर्भ में अगर हम देखते हैं तो रिश्ता तो nitishkumar से भी लालू प्रसाद का कई बार जो है खराब हुआ, लेकिन फिर कलेजा पर पत्थर रख करके ही कहिए तो राजनीति में तो अवसर के हिसाब से रिश्ते तय किए जाते हैं, तो वो नीतीश कुमार के साथ सटे।
हम्म। हम्म।
रिश्ता तो नीतीश कुमार और भाजपा का भी कई दफे खराब हुआ, लेकिन फिर रिश्ता लोगों ने बनाया।
हम्म।
तो चूंकि यहाँ दिल की बात तो चलती नहीं, जरूरत के हिसाब से रिश्ते बनते और बिगड़ते हैं। तो इसलिए अभी जो स्थिति है कि आप इंडिया गठबंधन को देख लें तो राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में जब हम देखते हैं तो कई दल जो है लगभग लगभग अलग हो गए इंडिया गठबंधन से, कुछ अलग होने की तैयारी में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो एक बिखराव की स्थिति है तो उसमें कम से कम राजद प्रमुख लालू प्रसाद चाह रहे हैं कि बिहार के अंदर बिखराव नहीं हो।
हम्म।
बिहार में जो महागठबंधन में घटक दल हैं वो सब के सब इंडिया गठबंधन से जुड़े हुए हैं।
हम्म।
तो लालू प्रसाद चाहते हैं कि ये मैसेज है कि बिहार में हम जो है इसके घटक दलों एक साथ जोड़ कर रखे हुए हैं और हम अच्छा परफॉर्म करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो इस स्थिति में कहा जाता है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है।
हम्म।
वो देख रहे हैं कि जो भी वोट में mukesh sahani जी के हाथ में हो, अगर हम इसको भी अपनी ओर जोड़ लेते हैं तो चुनाव में तो एक एक वोट की कीमत होती है, तो अभी हमारे लिए फायदेमंद ही होगा, क्योंकि यहाँ तो वोट की लड़ाई हो रही है कि भाई किस जात पर, किस संप्रदाय पर किसकी कितनी पकड़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो bjp भी इसी तरीके से तिनका तिनका जोड़ रही है। तो लालू प्रसाद चाहेंगे कि उनके यहाँ तो कोई बहुत सीट की किल्लत है नहीं, तो ऐसी स्थिति में अगर मान लीजिए कि mukesh sahani के साथ पर्दे के पीछे कोई राजनीतिक सौदेबाजी होती है तो वोट का फायदा हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
और mukesh sahani भी देख रहे हैं कि जब एनडीए में हमारे लिए कोई स्पेस बन नहीं रहा तो चलिए महागठबंधन में ही सही, दो एक हाथ ले दूसरे हाथ दे वाला जो है देने वाली बात हो सकती है।